mathematics में factorial का मतलब होता है कि एक number से छोटे सारे numbers का उसके साथ multiplication जब तक कि 1 नहीं आ जाता यानि कि अगर मैं 5 के factorial की बात करो तो 5 into 4 into 3 into 2 into 1, 6 की बात करो तो 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 इस तरह के factorial की calculation आप लोगों को मुझे करके दिखानी है इस exercise के अंदर मैं आप लोगों को question देने वाला हूँ factorial calculate करने के लिए आप लोगों अगर इस challenge को accept करते हैं तो इस video को like करना सबसे पहले और फिर उसके बाद नीचे comment section में challenge accept it ज़रूर लिख देना चलते है computer screen में let's roll the intro आज का जो question है वो बहुत जादर simple है तो मैं video 65 नाम से जल्दी से एक folder बना लेता हूँ पहले तो और मैं यहाँ पर video 65 के नाम से एक folder बनाऊंगा और यहाँ पर video 65 नाम का folder बनाके मैं vs code में खोलूँगा इसको index.html यहाँ पर डालूँगा और index.html डालने के बाद मैं यहाँ पर आप लोगों को एक question देता हूँ और वो question बहुत ही simple है write a program to calculate factorial of a number ठीक है तो आपको factorial जो है वो number का निकालना है using reduce and using for loops ठीक है तो यहाँ पर आपने करना क्या है किसी भी number का factorial आप लोगों को निकालना है using reduce and using for loops कैसे निकालोगे जिसे मालनो मैंने आप लोगो 6 दे दिया तो 6 का factorial आप कैसे निकालोगे 6 का factorial होगा by the way अगर आपको नहीं पता factorial क्या होता let me tell you 6 का factorial will be equal to 6 multiply by 5 multiply by 4 multiply by 3 multiply by 2 multiply by 1 यह होगा हमारे 6 का factorial तो एक काम तो आप यह कर सकते हो कि आप एक array बना सकते हो 1 to 6 तक का या 6 to 1 तक का और उस पे आप एक multiplication का reduce लगा सकते हो वाल्यू जो आईगी वो factorial हो जाएगा एक दूसरा तरीका है आप for loop लगा सकते हो और for loop को लगा कर आप यह पता कर सकते हो कि क्या multiplex का तो आप एक product नाम से variable बनाके एक for loop के अंदर आप values को decrement करते जाओगे या increment करते जाओगे वो आप देख लेना कैसे करना है आपको मुझे final factorial की value आप निकाल कर देऊगे दो methods से एक to reduce से और एक for loop से ठीक है तो ball is in your code आप लोग challenge accepted लिखो सबसे पहले तो नीचे comment section में अगर नहीं लिखा है अभी तक आपने तो और उसी के साथ सा solution भी चाहिए और वो सबसे जाधा important है challenge accepted से जाधा important है challenge accepted आप लिखते हो तो यह मुझे पता चलता है कि हायर आप pumped up हो करने वाले हो चीज को और जब आप actual में solution पोस्ट करते हो ना तब आती है बात बात तब बनेगी तो इसलिए आप लोग जो है challenge accepted लिखो और इसको solve करो अच्छल में सब का solution मुझे चाहिए अगर playlist access ने करी है sigma की तो उसको कर ले ना अभी के लिए इस वीडियो में इतना है गाई मिलते हैं इस वीडियो के solution में thank you so much guys for watching this video and I will see you next time कर दो कर दो